कंटिन्यू आप तुलसी का काढ़ा आपको पीना है।
ये पी लो।
गर्मा गर्म वो भी। और ऐसा ठंडा नहीं पीना, ठंडा होगा पदार्थ। इसलिए आप मिल्टन का या कोई बॉटल लीजिए जिसमें गर्मा गर्म
है मेरे पास
ये बॉटल तो है ना?
रहे, या इस तरह का
है मेरे
इसमें भर इस, इस जैसे इसमें गर्म पानी भरा है ऐसे उसमें तुलसी का काढ़ा
बॉटल इसमें भर के रखिए। हम्म, भरिए और दिन भर लीजिए। और शाम को पाँच बजे मक्के की या ज्वार बाजरा की दो दो रोटी और एक सब्ज़ी खाइए।
पक्का।
ठीक है ना? और अगर जो है आपको लगता है कि मुझे ये फल खाना है तो आप खाना खाने से आधे घंटे पहले फल खाइए, फल और जूस। ठीक है ना? और फिर ये खाइए। आपको लगता है अभी शुरू में कोई दिक्कत है तो फिर दिन में एक दो बार जूस ले सकते हो। नहीं तो आप जो है शाम को जूस लीजिए, आधे घंटे बाद खाना खाइए। एक, दूसरी बात, ठीक है ना? दूसरा, अभी मैं पीएच स्ट्रिप भी आपको दे रहा हूँ, आप पीएच आपका हम नापेंगे। आप क्या है, अपने पेशाब में पीएच स्ट्रिप जब डुबाएँगे और उसका कलर अगर सेवन आया तो पीएच ठीक है, और नहीं आया तो पीएच ठीक, सात दिन में पीएच ठीक हो जाएगा। दूसरा काम क्या करना है? दूसरा काम ये हो गया कि अब आपको जो है गंध चिकित्सा की आपको मैं बात बता रहा हूँ। अभी आपके कमर में दर्द है, आप नीचे उठ के उठा नहीं पा रहे हैं। मैं आपको गंध चिकित्सा आपको बता रहा हूँ, जो अग्निहोत्र तो इन्फिनाइट एनर्जी उससे छोटे लेवल का, आपको केवल गंध चिकित्सा बता रहा हूँ, आपको पात्र दे रहा हूँ आज मैं, अभी विधिवत करवा देता हूँ गंध चिकित्सा। जो है पौधे देखे हैं, एक वीडियो भी ले लेते हैं पौधों को फल का, कल भी हमने कुछ वीडियो लिया है और अभी हमने ऊर्जा लेवल भी नापा, उसका वीडियो भी बन गया मिताली के पास। हम छह महीने बाद या तीन महीने बाद इसी खेत का ऊर्जा लेवल आप देखिए। मैं बता रहा हूँ हमारी टेक्निक में ये अमरूद जो है ना, अभी जो लगा नीचे से फल आए नीचे मो, मोटे हिस्से में, अब हम आपको फोटोग्राफ दिखाएँगे, पहले भेजता था, ये बड़े बड़े फल, ये केवल ऊर्जा। आज जैसे हमारा भट्टा, इतना बड़ा भट्टे का पौधा और सोलह फल लगे हैं उसमें, गुच्छे में फल लगे। मैं दिखाऊँगा आपको वीडियो। मैंने हर पत्ते से लौकी लिया, हजार लौकी लिया एक पौधे से। सीखा आपसे थ्री जी कटिंग, नाम मैंने दे दिया थ्री जी का, फ़ेमस हम हो गए।
<laughs> कटिंग आपसे सीख ली नाम हमने दे दिया फ़ेमस हम हो गए।
सीखा मैंने आपसे, केवल केवल उसको नाम दिया लोगों को सिखाने के लिए।
नहीं और लेकिन लेकिन हर मीटिंग में जब भी थ्री जी कटिंग की बात होती है आपका नाम ज़रूर लेते हैं।
जैसे क्या होता है, एक मिनट,
ये जो थ्री जी कटिंग है मैंने दीपक जी से सीखा।
तो अभी क्या हो रहा है? हमने थ्री जी कटिंग किया, लेकिन फल झड़ रहे थे फूल। क्यों? एनर्जी नहीं था प्लांट में, हर पत्ते में फल देने का। हमने एनर्जी लेवल दे के, लेवल बढ़ा के, हमने रंग से बढ़ाया, गंध से बढ़ाया, मन से बढ़ाया। आप अपरा ऊर्जा को स्टेब्लिश कीजिए, अपरा और परा को, जो सजीव जल या पंचगव्य से ही होगा, या अमृत जल से होगा। गोबर में गुड़ मिला के डालो, चाहे कैसे ही डालो आप, गुड़ गोबर एक करके डालो खेत में,
चाहे एंजाइम बना के डालो।
कैसे ही करके डालो। गुड़ गोबर एक करेंगे तो आपका जो है फ़सल आपकी मिट्टी में अपरा और परा स्टेब्लिश हो जाएगा। लेकिन एनर्जी लेवल बढ़ेगा और रंग से, गंध से, स्वर से, स्पर्श से, मन से। और ये मैंने नहीं, वेदों ने कहा मन की ऊर्जा से। तो अपन आज का सत्र जो है समाप्त करते हैं। एक घंटा जो है चौबीस पच्चीस कितना बयालीस मिनट हो गया लगता है। खूब हुआ।
लेकिन मुझे लगता है कि नहीं नहीं कंक्लूजन तो नहीं होता इसका।
कंक्लूजन बता दीजिए।
ये शुरुआत होती है।
हम्म।
कंक्लूजन कभी नहीं होता। ये तो शुरुआत है।
फिर भी कैसा लगा आपको कल और आज दो दिन का?
जिसमें लगे कुछ तो बात क्या हो।
अरे वाह वाह वाह। जोरदार मिताली। आप हर बात को ऐसा बोल देते हैं। चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अच्छा एक बात मैं लेकिन आपको बोलता हूँ, पिछले दस बारह सालों से लगातार मैं जो है, देखिए, मैं सुनने वाला प्राणी हूँ, बोलने वाला नहीं हूँ।
जी। <laughs> लगता तो नहीं है।
अब ऐसा हो गया है।
बोलने वाला।
अब क्योंकि मैं बोलने की उपाधि प्राप्त कर चुका हूँ ना, प्रोफेसर हो गया अब मैं। अपने नाम में पीएचडी लग गया एक प्रकार का।
अच्छा।
तो मैं अब बोल रहा हूँ क्योंकि मैं, मुझे पूरी देश की और देश के बाहर भी यहाँ की खेती की और मानव जीना जीवन की परंपरा को ठीक करना है।
ठीक।
अब चूँकि मैंने कुछ पा लिया है तो अब मुझे इसको बांटना है।
हम्म।
मैं महीने में 25 दिन बाहर रहता हूँ गुरुजी। हमारी पत्नी बहुत
नाराज़ है।
नाराज़ नहीं। हम मानते हैं कि मेरी पत्नी बहुत कहना चाहिए उस स्तर की है जो मुझे 25 दिन छोड़ लेती, देती है। नहीं तो आज तो महिलाएँ इतने ज़्यादा स्वार्थी हैं कि पति को एक दिन भी छोड़ नहीं सकती हैं। और ये आज ही नहीं है, ये शुरू से है। मैं थोड़ी सी जो है एक बार डांट देता हूँ, थोड़े लड़ ली और छोड़ के चले गए, पंद्रह दिन पता चले अच्छे काम करो उछल कूद के। तो मेरी पत्नी के अंदर ये जो है बहुत बड़ा गट्स है, मेरा सौभाग्य है कि ऐसी पत्नी मुझे मिली कि मैं आज जो है पैर में चक्कर, मुँह में शक्कर, हृदय में आग और दिमाग में बर्फ़।
क्या बात है।
ये संघ ने मुझे सिखाया, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने, कि अच्छे काम है तो पैर में चक्कर खूब चलो, मुँह में शक्कर हमेशा मीठा बोलो।
बहुत अच्छी बात।
सही आदमी, गलत आदमी भी मिले तो उसके लिए भी मीठा बोलो बोलो ही मत तू गलत है।
ठीक है? हृदय में आग, लेकिन हृदय में आग धधकती रहनी चाहिए और दिमाग हमेशा ठंडा रखो। तो ये चार चीज़ें रख के मैं तो निकल पड़ा।
कारोबार बनता है।
हाँ और मुझे जो है ये पता नहीं, आप बुला रहे थे बार बार पर मैं आया नहीं। और कल आया और कुछ सोच के आया और जो है दीपावली के पवित्र दिनों में ज्ञान का
अच्छा
हमारी दीपावली सार्थक हो गई।
प्रकाश, दीपावली सार्थक हो गई,
ज्ञान का नया दीपक जला के जा रहे हैं।
है ना? और ये है, मैं, मैंने आपको अपनी बात समझाने की कोशिश की, जो मैं जानता था अमृत मिट्टी। आपको लगता था ताराचंद बेल जी अमृत मिट्टी पर जा क्यों नहीं रहा है? मुझे बहुत पहले से पता था, अमृत मिट्टी स्वयं पूर्ण है। लेकिन ये पूर्ण चीज़ मैं बताऊँगा, पहले ब्रांड बन जाऊँ और वो मैंने बताया है। और आपका सर, सबसे अच्छा शिष्य बन के बताऊँगा ये ध्यान। आप जो है, आपकी बात मेरे शब्दों में समाज में जाएगी और आपकी आपकी मुख से निकली हुई वाणी अमर होगी धरती में। और जो खेती बर्बाद हो गए, जो एबंडेंट हो गए, एबंडेंट का स्पेलिंग बोलिए, आपने मुझे दस साल पहले बताया था।
बहुत बहुत धन्यवाद। कोई बात नहीं, चलो।
ये जो एबंडेंट अनुपयुक्त हो गए, इस इस अनुपयुक्त मिट्टी में केवल अमृत मिट्टी ही उसको ठीक कर सकती है। वहाँ अमृत मिट्टी ही काम आएगा, बाकी मेरी कुल डेढ़ सौ टेक्नोलॉजी काम नहीं आएगी। अमृत मिट्टी और अमृत जल ही काम आएगा। और हम फिर से जो है आ, उस बंजर मिट्टी को ठीक करने की हमें प्रक्रिया मिलेगी।
ये
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और विशेष करके मेरे बच्चे तो खूब आपके यहाँ जो है मौसम्बी खाए हैं।
अब मैं लेके जाऊँगी।
लालच, उनका लालच है ना, अच्छी चीज़ का, अच्छी चीज़ को लोग चोरी करके खाते ना, भगवान कृष्ण ने चोरी करके मक्खन खा लिया।
आज मैं तुड़वा के ले जाऊँगी।
चलिए, बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद।
एक आज लास्ट में ये हम
हम्म।
ये पत्ता मैं लेके आई।
रुक जाओ।
हाँ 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 ये अमृत मिट्टी, अमृत जल माँ की सेवा है। माँ की सेवा करोगे तो बच्चा सक्षम आएगा ही, वो निरोगी होगा। वो ये सेवा सिर्फ़ माँ की नहीं है, ये माध्यम है पंचमहाभूतों की उपासना करने के लिए। वो जब किसान एक पुजारी बन जाएगा पंचमहाभूतों का और अपने खेत को मंदिर मान लेगा, और जो उपभोक्ता है, खाने वाला है, उसको भक्त मान लेगा। तो भक्त मंदिर में आया, उसको प्रसाद देना किसान का धर्म बन जाए। ये धर्म की प्रवृत्ति जिस दिन पूर्ण रूप से बन जाएगी, ये पूरा भारत देश नहीं, विश्व सुवर्ण में बन जाएगा।
बहुत
ये भारत वापस सोने की चिड़िया बन जाएगा। और इसका उपाय खेती, उपासना, प्रसाद, पाठ।
चलिए, बहुत बढ़िया। ये खेती की को उपासना हाँ ज़रूर हम बनाएँगे और लोगों को बनवाएँगे।
अब ये बात को आज का विषय आपके पास छोड़ दिया मैंने।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, खेती एक उपासना है।
बस।
आपकी वाणी जो है हम जन जन तक पहुंचाएँगे। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा लगा।